हेलो फ्रेंड, और स्वागत है अपने आपके अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशन चैनल में। और जैसा कि हमने आपसे बोला था कि अट्ठाईस दिसंबर के जो NTPC के एग्ज़ाम हुए हैं, मैं उनका फुल एनालिसिस कर लेकर आया हूँ और आप देखें आगे जो एग्ज़ाम आने वाले हैं आपके, जिन किसी का होने वाला है, जिन किन्हीं का, तो उन उनको मदद करेगा ये क्वेश्चंस। और कुछ एक्सपेक्टेशन भी दूंगा एक दो क्वेश्चंस किसी पे। और चैनल पे बने रहिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं इसी तरह के आपके करंट अफेयर्स और जो भी एनालिसिस होते हैं क्वेश्चंस NTPC के जब तक चल रहे हैं, मैं आपको फुल एनालिसिस देने की कोशिश करूँगा। और सारे क्वेश्चंस ऑथेंटिक है और आप देख सकते हो, सर्च कर सकते हो कहीं भी। तो ये जो क्वेश्चंस आए हुए हैं अट्ठाईस दिसंबर के, तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ इनको बारी से बताने की कोशिश करता हूँ आपको। तो <clears throat> पहला क्वेश्चन है, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो आपको बताना है, जैसे कि आपको पता है, आपने दिया होगा या देने वाले हैं, तो आप इनको याद करके जाएं, देख के जाएं एक बार। तो सतीश रेड्डी हैं। सैडल पीक नेशनल पार्क ये कहाँ स्थित है? नॉर्थ अंडमान द्वीप पे। ये वैसे अंडमान एंड निकोबार द्वीप पे आंसर दिया होगा, लेकिन आप देखें तो वो नॉर्थ में स्थित है। चलिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? आठ मार्च को। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? बाईस अप्रैल। <clears throat> कौन से सुरंग का उद्घाटन हमारे पीएम मोदी ने किया है? तो अटल सुरंग आपने सुना होगा। लोकसभा में अधिकतम सीटों की संख्या कितनी है? तो वैसे तो आपके ऑप्शन में 552 दिया होगा, पर ऐसे देखा जाए तो टू टू अमेंडमेंट जो है वो टू सीटें जो हैं एंग्लो इंडियन का, वो अभी रिमूव कर दिया गया है। तो आप, आप वैसे 550 भी होगा तो आप टिक कर सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं। लोकसभा में अधिकतम सीटों की संख्या तो हो गई। ध्वनि किस माध्यम से यात्रा कर सकते हैं? तो आप जानते हैं कि जब मैं बोल रहा हूँ तो गैस में भी है, द्रव में भी करती है और सॉलिड में भी करती है।
तो ये हुआ। भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो लॉर्ड लॉर्ड लुइस माउंटबेटन आपको पता है, इनको बताने की ज़रूरत नहीं है और कुछ भी। पहले फर्स्ट और अंतिम ये करके आप जाओ, आपको मदद मिलेगी। एक फुल फॉर्म है ओ एम आर की, जो ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है, जो आपको पता है। तो फ्रेंड <clears throat> आप कोशिश करें कि फुल पे फुल करके आएँ और मतलब जो क्वेश्चंस हैं ना वो बहुत ही इजी आ रहे हैं, मतलब इजी टू मॉडरेट हैं कह सकते हैं, कोई हार्ड नहीं आ रहा वैसे। तो आगे चलते हैं। <clears throat> दांडी यात्रा की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो आपको जैसे पता है कि साबरमती आश्रम ने से किया हुआ था, किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा, और उनके साथ भी सहयोगी बहुत सारे थे जो आप, जिनके बारे में आपको पता होगा। 1930 में स्टार्ट हुई थी। भारत में, भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन है दोस्तों? तो ये है नीलम संजीवा रेड्डी, और सबसे युवा हैं। सबसे बुजुर्ग भी पूछ सकते हैं, तो आप पूछ, आप रेडी करके जाएं, प्रिपेयर होके जाएं कि युवा हैं तो बुज़ुर्ग का भी पूछेंगे सबसे ज़्यादा जो है। अब आगे देखते हैं, पानीपत की दूसरी लड़ाई कब हुई? तो 5 नवंबर 1556 में हुआ, 1556 में। दक्षिण अमेरिका का लैंडलॉक देश, तो जैसे आपको पता है बोलीविया एंड पराग्वे है। वैसे ये मॉडरेट बोल सकते हैं, मॉडरेट हो सकता है या टफ भी हो सकता है, ये आप पे डिपेंड करता है। तो आगे बढ़ते हैं, वंदे भारत एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक चलती है? तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, जैसे करंट अफेयर्स का है ये क्वेश्चन, तो दिल्ली से वाराणसी के बीच में चल रही है। आगे बढ़ते हैं, बैंक ऑफ बड़ौदा का विलय किस बैंक के साथ हुआ था? तो आपको जैसे पता है कि विजय और देना दोनों बैंक के साथ हुआ है। सूरत किस नदी तट पर है? तो आपको पता है तापी नदी। आगे है पीएनबी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान उद्यान आपको पता होना चाहिए जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता। सुकन्या समृद्धि योजना कब स्टार्ट की गई थी दोस्तों बताइए, कब की गई थी? 2015 में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ स्टेट, कहाँ अवस्थित है? सॉरी, नेशनल डिफेंस एकेडमी कहाँ स्थित है? तो पुणे में है, तो इसे पता है। बुद्ध की सबसे ऊंची मूर्ति कहाँ अवस्थित है? तो चीन में है। भारत में सबसे बड़ा सौर संयंत्र कहाँ पे है दोस्तों? कामोती सौर ऊर्जा परियोजना ये कहाँ पे है? तो तमिलनाडु में है। आगे देखते हैं। जीएनपी का फुल फॉर्म आपको पता होगा, जैसे कि बच्चों वाला क्वेश्चन है ये, तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट होता है। आ, जितने भी हमारे देश में प्रोडक्शन होते हैं तो उन सब चीज़ को मिला के और प्लस जो फॉरेन फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो होते हैं उन सब चीज़ को मिला के आप ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट बोल सकते हैं। जैसे आप इकोनॉमी आप आपने पढ़ा होगा। तो अगला क्वेश्चन है, अटल बिहारी वाजपेयी जी की प्रतिमा कहाँ पे भी बनाई गई रिसेंटली? तो भोपाल में। केंद्रीय आलू अनुसंधान ये कहाँ पे है? शिमला। ये साथियों ये इम्पोर्टेंट है, ये इनको इम्पोर्टेंट कर लेना, ये पूछता ही पूछता है। जैन धर्म के पहले तीर्थंकर कौन है साथियों? ऋषभ देव। ये तो पहले हैं, आप अंतिम भी करके जाएं या फोर्थ भी करके जाएं, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय जलीय जानवर, जो जलीय जीव है राष्ट्रीय, वो क्या है हमारा? तो गंगा नदी का डॉल्फिन है। ब्लड का पीएच वैल्यू कितना है साथियों? तो आपको पता है seven thirty five to seven forty five है। और वैसे किसी भी शिफ्ट में लेमन का भी पूछ ले रहा है, कभी अल्कोहल का भी पूछ सकता है, तो आप देख के जाएं पूरे से। अब आगे बढ़ते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक, ये तो बच्चों वाले क्वेश्चन है, शायद आपको पता होगा। <laughs> तो ये बिल गेट्स हैं। जापान की मुद्रा येन है। टिस्को की स्थापना दोस्तों 1907 में, 1907 में हुई थी। UNDP United National Development Programme का हेडक्वार्टर है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम को आप, आपको पता होगा कितने बार रट चुके होंगे। तो ये न्यूयॉर्क में है हेडक्वार्टर इसका, आप देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। संविधान सभा का विचार जो है सबसे पहले किसके मन में आया, मतलब किसने दिया था, मतलब इसको? तो मानवेंद्र नाथ रॉय ने दिया था। जलियांवाला बाग नरसंहार कब हुआ साथियों? तेरह अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन, उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ। टिहरी बांध ये है आपका उत्तराखंड में। ग्रैमी पुरस्कार आपको पता होगा ये किस फिल्म में दिया जाता है? संगीत।
बंगाल विभाजन के समय बंगाल के गवर्नर जनरल कौन थे दोस्तों? ये लॉर्ड कर्जन थे, जैसा आपको पता होगा। सूरज की चमकती सतह को क्या कहते हैं? तो ये फोटोस्फीयर है, ये आप करके जाना, जैसे <clears throat> सी पी सी सी करके आप याद रखना, सी पी सी सी करके याद रखना। जैसे कि पहले होता है कोरोना, जैसे सूर्य का ये जो पार्ट होता है ना सबसे बाहर वाला, ये होता है कोरोना, फिर होता है फोटोस्फीयर होता है, फिर फिर अंदर आप जाओगे तो क्रोम क्रोमोटोस्फेयर होता है। इसी तरीके से आप देख सकते हो और एक बार वो करके जाना, आपको समझ में बेहतरीन तरीके से आएगी। आप करके जाना है क्वेश्चन तो शायद उससे फिर बनेंगे ही। आगे बढ़ते हैं, लाइकेन का संबंध किससे है? प्रदूषण संकेतक से है। <clears throat> सर्वश्रेष्ठ जिला, सॉरी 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 सर्वश्रेष्ठ फिल्म फेयर अवार्ड ये 2020 का किसे मिला है? तो गली बॉय को मिला है। दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप आपको पता है, ये बहुत पहले से रटा रटाया आ रहा है, ग्रीनलैंड। तो दोस्तों देखिए, क्वेश्चन आप अच्छे तरीके से एनालिसिस करके जाएं ताकि आपका हेल्प हो सके। तो अब आगे बढ़ते हैं। मर मरकड़ा कप किस खेल से संबंधित है दोस्तों? तो ये फुटबॉल से है। श्रीनगर किस नदी किनारे है? झेलम है। मार्च 2020 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेज़बानी किस देश ने की? तो आपको पता है, सऊदी अरब। हुमायूं नामा किसने लिखा? गुलबदन बेगम। महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है साथियों? आपको पता होगा, जैसे रातों रात वो हुई थी ना यार <laughs> कि <clears throat> शपथ दिलाना, वो आपको पता होगा, ये धांसू है यार, तो इनका नाम पता है आपको, भगत सिंह कोश्यारी जी हैं। व्यक्ति का मृत शरीर पानी के ऊपर क्यों तैरता है, आपको पता है? तो ये उत्प्लावक बल होता है, साइंस का क्वेश्चन आपको पता है। गोल गुम्बज ये कहाँ अवस्थित है? कर्नाटक में है दोस्तों। बिम्स्टेक सदस्य, इसमें पूछा गया था कि ऑप्शन दिए होंगे कि इनमें से कौन है, कौन सा देश है जो वो बिम्स्टेक का सदस्य है, तो ये बांग्लादेश है। यूएनएससी का हेडक्वार्टर कहाँ है साथियों? तो न्यूयॉर्क में है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और एक और रह गया है, हाँ ये रहा चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार, ये किनको मिला है दोस्तों? तो ये मिला है अमिताभ घोष जी को। ये चौवनवा है, ये चौवनवा है। अगर आपसे पचपनवा पूछे, फिफ्टी फिफ्थ पूछे, तो आपको याद रखना है अकीतम। अकीतम करके कुछ है तो आपको देखना है, आप देख के जाना। सात बहनों में शामिल कौन सा राज्य नहीं है? तो सिक्किम है जो वो शामिल नहीं है। बनिहाल दर्रा ये कहाँ पे अवस्थित है? जम्मू एंड कश्मीर में है। विद्युत धारा का इकाई, इलेक्ट्रिक करंट का क्या होता है साथियों? इकाई साई यूनिट बताएं तो एम्पियर है। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो ये दूरी की है। किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? तो ये गुजरात। और दोस्तों अगर वर्ल्ड का, वर्ल्ड का सबसे लंबा तटरेखा पूछेगा ना, वर्ल्ड का, तो आप लंदन याद रखना, लंदन। माफ़ कीजिए वो तो आप पेन नहीं चल पा रहा है, आप लंदन है, आप याद रखिएगा। पूरे वर्ल्ड का पूछे तो, अगर वो हमारे देश <clears throat> हमारे देश के स्टेट के बारे में पूछे तो वो गुजरात का ही है। सबरीमाला मंदिर किस राज्य में है? तो आपको पता है केरल में है। पदार्थ की मात्रा किस में मापी जाती है? किलोग्राम में। सेरीकल्चर किससे संबंधित है दोस्तों? रेशम। तो ये, सेरीकल्चर हो गया, एपीकल्चर हो गया, है ना, ये सब, ये सब करके जाना, आपको बहुत सारे हेल्प मिलेंगे। तो बस आप इतना ही था, और मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि फिर से मैं फुल एनालिसिस लेकर आऊँगा और आपको बहुत सारे हेल्प मिलेंगे। आप शेयर भी कीजिए, लोगों को हेल्प हो सकेगा। बहुत सारे <clears throat> स्टूडेंट हैं जो जिनकी हेल्प की ज़रूरत है, मतलब उनको पता नहीं होता कि क्वेश्चन हमें सटीक कहाँ से मिले मिलेंगे, तो उनकी हेल्प हो जाएगी। आप शेयर करें, लाइक करें, और देश में किसी भी एग्ज़ाम के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, तो मैं आपको बेस्ट कंटेंट करंट अफेयर दूंगा। सो डेली दूंगा, डेली के करंट अफेयर्स भी होते हैं हमारे चैनल पे, तो आप बने रहिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।